परेशानियाँ तमाम हैं। उत्तर प्रदेश में इकतीस हजार छह सौ इकसठ पदों की शिक्षक भर्ती को लेकर अब उच्च मेरिट वाले अभ्यर्थी भी खुश नजर नहीं आ रहे हैं। यही कारण है कि अभ्यर्थी लखनऊ में अधिकारियों के चक्कर लगा रहे हैं। दरअसल अब जो नई इकतीस हजार छह सौ इकसठ पदों की नई सूची बनेगी वो जनपद वार बनेगी, जिससे जिन जिलों में कम सीटें हैं वहां के हाई मेरिट वाले अभ्यर्थी भी बाहर हो रहे हैं। जिससे अभ्यर्थियों की मांग है कि वो पहले प्रदेश स्तर की लिस्ट बनी थी उसी आधार पर भर्ती हो। जिलेवार भर्ती से कम सीटों वाले जिले में हाई मेरिट वाले अभ्यर्थी बाहर हो जाएँगे और जिस जिले में ज्यादा सीटें हैं वहां कम मेरिट वालों को नियुक्ति मिल जाएगी।
उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में जैसे ही कोई चरण बढ़ता है एक नया विवाद उत्पन्न हो जाता है और इस दौरान भी जहाँ प्रदेश सरकार ने इकतीस हजार पदों को भरने की बात की है तो वहीं एक विवाद भी पैदा हो गया है जिसको लेकर अभ्यर्थी अब लखनऊ के चक्कर लगा रहे हैं। हमारे साथ कुछ अभ्यर्थी भी मौजूद हैं, हम इन्हीं से बात करेंगे। इस समय की बात करें जहाँ प्रदेश सरकार ने घोषणा की है कि इकतीस हजार छह सौ इकसठ पदों पर भर्ती होगी, लेकिन आप लोग संतुष्ट नजर नहीं आ रहे, क्या मामला है?
कानपुर नगर मेरा चयन हुआ था। पूरे प्रदेश में मेरी दस हजार पाँच सौ इकसठ रैंक है और कानपुर नगर में मेरी एक सौ इक्यासी रैंक है। उसके बावजूद भी मैं बाहर हो रहा हूँ इकतीस हजार छह सौ इकसठ प्रक्रिया के तहत, क्योंकि कानपुर नगर में 350 पद थे, 350 पदों के सापेक्ष मेरी एक सौ इक्यासी रैंक थी, उसके प्रदेश में दस हजार पाँच सौ इकसठ रैंक थी, लेकिन फिर भी मेरा चयन नहीं हो पा रहा है, क्योंकि हर जनपद में जहाँ पे जिस जितने सीट आवंटित थी उनमें भी सीटें कम की जा रही हैं। अन्य जनपदों जैसे सीतापुर जनपद में ढाई हजार सीटें हैं, वहाँ का अगर छियालीस परसेंट सरकार लेती है तो उन सीटों में पंद्रह सौ साढ़े ग्यारह सौ सीटें निकल के आती हैं, वहाँ पे अड़सठ गुणांक तक के लड़के का चयन हो जाएगा। मेरा कानपुर नगर में छिहत्तर गुणांक होने के बावजूद भी मेरा चयन नहीं हो पाएगा।
हम सुबह से या तीन दिन से लगातार लखनऊ के चक्कर काट रहे हैं, कहीं अपर सचिव से मुलाकात करने के लिए करें, लेकिन किसी से अभी तक मुलाकात नहीं हो पाई और ना भी जियो को लेकर के कोई स्पष्ट शासनादेश या कोई स्पष्ट बात कही गई है। टॉप के इकतीस हजार छह सौ इकसठ पद अगर ऊपर से लिए जा रहे हैं, कैटेगरी और आरक्षण को ध्यान में रखते हुए कोई विवाद ही उत्पन्न नहीं होगा।
कि जो मेरिट बनाई जाए वो जो टॉप जो पहले मेरिट बनी थी उस जिसमें से जो टॉप लड़के हैं उन्हीं को लिया जाए। अगर अलग मेरिट बनती है तो जाहिर सी बात है कि जिन जिलों में ए, संख्या कम है अभ्यर्थियों की, जिन जिलों में सीटें कम हैं, वहां पर अभ्यर्थियों को निराश होना पड़ेगा। जो हाई मेरिट के बच्चे हैं वो भी बाहर हो सकते हैं। लखनऊ से अमीश के साथ चंद्रमणि शुक्ला, R9TV.